मतलब जो huts होते हैं वे बहुत जादा cheap होते हैं और easy to build मतलब बहुत ज़्यादा सस्ते और easily बनाए जा सकते हैं Next है in cities people live in houses People live in houses made of bricks, cement and metal मतलब people जो लोग cities में रहते हैं उनका घर cement, ito से और नोहे इन सब चीजों से बनते हैं Doors and windows मतलब दर्वाजे और खिर्की are made of wood and glass मतलब लकडी और कांट से बनाए जाते हैं These houses are strong and safe ये घर जो होते हैं वो बहुत जादा strong होते हैं और safe भी होते हैं Some people live in small houses, some live in bungalows and some live in flats मतलब कुछ लोग छोटे घरों में रहते हैं, कुछ लोग बड़े घर में, bungalows में रहते हैं और कुछ लोग flats में रहते हैं Do you live in a small house, bungalows or flat? आप लोग किस घर में रहते हैं? यहाँ पर आपको लिखना है Rooms in a house मतलब rooms कौन-कौन से होते हैं घर में A house has many rooms, each room has a different use मतलब घर में बहुत सारे rooms होते हैं और हर room का अपने एक काम होता है अपने एक use होता है First है, we sleep in bedroom मतलब हम bedroom में सोते हैं We bath in the bathroom मतलब हम bathroom में नहाते हैं Fresh होते हैं Our mother cooks food in kitchen हमारी मम्या kitchen में खाना बनाती है We take food in the dining room मतलब dining room में हम बैट के सभी साथ में family के साथ खाना खाते हैं We talk and meet our guests in the drawing room Drawing room में बैट के हम अपने guests से, महमानों से बट के बात करते हैं Some homes also have study room मतलब कुछ घरों में पढ़ने के लिए room भी होता है Study room भी होता है Where we read and study जहां हम बैट के पढ़ाई करते है We should keep our home neat and tidy मतलब हमें अपने घर को हमेशन साफ और सुत्रा रखना थाई Complete the name of given items that we used to clean our house मतलब यह जो चीज़े हैं 1, 2, 3, 4 इनका नाम आपको complete करना है जिनका use हम घर साफ कर निकले करते हैं पहला है Broom Broom मतलब जाडू Next है DUST BIN dustbin मतलब कुड़ादान MOP Mop मतलब पोचा And VACWM vacuum CLEANER Vacuum cleaner मतलब जिससे हम घर को वो मशीन आती है जिससे घर पुरा अच्छी से clean कर देता है Okay, तो यह chapter यहाँ पर complete हो गया Next सार से हम इसके आगे इसके exercise complete करेंगे तब तक के लिए चिपके रॉल आफ यू And Thank You